नरसी जी एक बहुत बड़े सेठ हुआ करते थे, लेकिन उन्होंने श्री कृष्ण जी की भक्ति में लीन होकर के जितना भी धनमाल था वो दान में, पुण्य में, धर्म के कार्यों में खर्च कर दिया और गांव से बाहर एक झोपड़ी घेर ली, उसी में श्री कृष्ण जी के नाम की माला फेरनी शुरू कर दी। जिस समय नरसी जी सेठ थे तो अपनी बेटी का विवाह बड़ी धूमधाम के साथ में किया था। एक बेटी थी, हरनंदी नाम था, बड़ी धूमधाम के साथ में उसकी शादी की थी। समय बीता, आज नरसी जी बाबा जी बने हुए हैं, भिक्षा करके गुजारा करते। हरनंदी के यहां पर शादी की, यानी कि उसकी बेटी की विवाह की रस्म आ जाती है। हरनंदी के कोई माँ जाया भाई नहीं था। नरसी जी के छह माँ जाए भाई थे, लेकिन सब अलग अलग न्यारे न्यारे रहा करते थे। खबर पहुंचवाई मनसामल सेठ ने, एक चिट्ठी लिखवाई और चिट्ठी में इतना सारा धनमाल लिखवाया जिसको देने की तो बात बहुत दूर, उस समय तो नरसी जी उतनी बातों के बारे में सोच भी नहीं सकते थे। चिट्ठी लिखवा करके वो चिट्ठी नाई द्वारा जूनागढ़ में नरसी जी के पास भिजवा दी। हरनंदी से भी कहा कि जाकर के भात न्योत करके आ, लेकिन हरनंदी ने मना कर दिया कि पीहर में मां जाया कोई भाई नहीं है, बाबुल मेरे फकीर बन गए हैं और घर परिवार के जो लोग हैं वो सब मतलब के हैं, मैं किसके यहां जाकर के दस औरतों को ले जाकर के बैठूंगी। अगर किसी ने कहीं आदर भाव नहीं किया तो मेरी भी बेइज्जती होगी, इसलिए मैं भात न्योतने के लिए नहीं जाऊंगी। तो मनसामल सेठ ने चिट्ठी लिखवाई और चिट्ठी नाई द्वारा जूनागढ़ में नरसी जी के पास पहुंचवा दी। चिट्ठी को लेकर के नाई पहुंचा, जाकर के पूछने लगता है कि भाई सेठ नरसी कहां पर रहते हैं। लोगों ने बताया कभी पहले सेठ थे, अब तो बेचारे बाबा जी बने हुए हैं, गांव से बाहर एक झोपड़ी पड़ी है, वो नरसी भगत की है। तो नरसी भगत के वहां पर वो नाई पहुंचता है। नरसी जी ने देखा कि नाई आया है, आइए भाई बैठिए, बड़ा आदर सम्मान सत्कार किया। पूछा कि कहां से आए हो, तो बता दिया कि आपके समधी मनसामल सेठ ने आपको भात के लिए आमंत्रित किया है और इस चिट्ठी के अंदर जितना भी धनमाल लिखा हुआ है ये सारा आपको उनके यहां पर भात में देना होगा। नरसी जी ने उस चिट्ठी को पढ़ा, काया में कंपन शुरू हो गई कि मेरा कैसा रिश्तेदार है, आज जब मेरे पास में कुछ भी नहीं है तो मुझे नीचा दिखाने के लिए इतनी बड़ी चिट्ठी लिखवा करके मेरे पास में भिजवाई है। कोई बात नहीं, कह देना मेरी बेटी से फिक्र ना करे, मैं उसका भात दिलवाने के लिए जरूर आऊंगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी लाज रखने के लिए मेरे दीनानाथ श्री कृष्ण जी जरूर हाजिर होंगे।
नाई को कुटी के अंदर बैठाया, भैया तेरे भोजन की व्यवस्था करता हूं। भोजन लेने के लिए आप तो गए जंगल की तरफ की बथुआ लेकर के आऊं। क्यों? क्योंकि नाई को जिमाने के लिए घर में कुछ भोजन का और साधन भी नहीं है। बथुआ लेने के लिए चले, श्री कृष्ण जी भेष बदल करके आए और छत्तीस प्रकार का भोजन नाई के लिए लेकर के आए। आकर के नाई को जिमाया, सोने के लोटा और थाल विदाई में दे दिए और ये कह दिया कि मेरे सेठ जी ने मुझे भेजा, मैं उनका नौकर हूं। नाई की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। सोने के लोटा और थाल लेकर के वहां से चला तो रास्ते में नरसी भगत बगल में बथुआ दबाए आ रहे हैं। कहने कि भैया रुक, तेरे लिए भोजन लेकर के आ रहा हूं, व्यवस्था कर रहा हूं। तो नाई कहता कि क्यों मजाक कर रहे हो सेठ जी, आप देखने में दिख देखने में बेशक सादे बाणे में लग रहे हैं, आपके पास में किसी चीज की कमी नहीं है। आपके नौकर ने मुझे इतने छत्तीस प्रकार का भोजन ला करके दिया है, ऐसा भोजन आज तक मैंने जिंदगी में कभी नहीं किया। और ये सोने के लोटा और थाल मुझे विदाई में दिए हैं। ये सुनते ही नरसी भगत की आंखों में आंसू भर आए कि मेरा कोई नौकर नहीं, मेरे मालिक ने आकर के मेरी लाज को रखा है। वो और कोई नहीं, वो मेरे इष्ट देव श्री कृष्ण जी महाराज जरूर आए होंगे। ये छोटा बेटा, ये ये बच्चा हमारा सौ रुपए से भी और फूल मालाओं से भी सम्मान बढ़ा रहा है। भगवान हजार गुना लाख गुना सम्मान इस बच्चे को देकर के रखे। बार बार धन्यवाद करते हैं। साथियों, नाई वापस पहुंचता है, उस समय को भी देर नहीं हुई। दस दिन बाद में भात के लिए जाना था। छह माह जाए भाइयों के पास में गए कि भाई मेरी बेटी के यहां पर भात में चलना है। सबको पता चल गया था कि चिट्ठी इतनी लंबी आई है, इतना सारा धनमाल मांगा है, इतनी चीजें मांगी हैं मनसामल सेठ ने, नरसी के पास कुछ है ही नहीं, तो जाकर के बेइज्जती करवानी है। इनकार कर दिया, किसी ने कहीं काम बताया, किसी ने कहीं काम बताया। तो नरसी भगत मोटे भाई जो साथ में रहा करते थे उन्हीं को लेकर के भात देने के लिए चलने को तैयार हो गए। एक पड़ोसी के पास में पहुंचे, भैया तेरी गाड़ी मिल जाएगी हमें? कहता है कि गाड़ी जाने लायक स्थिति में तो है नहीं, लेकिन भगत तुझसे नाटूंगा नहीं, ले जा। एक टूटी सी गाड़ी ले ली, दो हारे से बैल लिए, नरसी जी चले भात भरण ने, बाई मोढ़े गैल लिए। बेचारे मोटे भाइयों को लेकर के चल दिए, लेकिन चलते वक्त गाड़ी बिगड़ गई, गाड़ी खराब हो गई। तो श्री कृष्ण जी वहां पर भी भेष बदल करके आए, उस गाड़ी को ठीक किया और उनके गढ़वाले बन करके उस गाड़ी को हांका और ले जाकर के सिरसागढ़ के नजदीक छोड़ करके कि मेरी मंजिल आ गई है, अब मैं अलग जाऊंगा, आप जाइए। जब वहां पर पहुंचे, मनसामल सेठ को पता चला कि नरसी अपने साथ में मोटे भाइयों को लेकर के आया है, मोटे भाइयों को लेकर के आया है। तो हरनंदी की सास ननद ताने मारने लगी कि देख तेरा बाबुल, तेरा बाप हमारी बेइज्जती करने के लिए हमारे घर पर मोटे भाइयों को लेकर के आया है।
मनसामल सेठ ने उनको एक गौशाला के अंदर गांव से बाहर रुकवा दिया, लेकिन गौशाला में प्रवेश किया। जब आदमी के पास में धन शोहरत ज्यादा होती है तो उसका मान सम्मान भी अच्छा होता है, और जब पैसा धन शोहरत नहीं होती तो उसका मान सम्मान भी कुछ ज्यादा नहीं हो पाता। उस गौशाला में प्रवेश किया नरसी भगत ने, देख के घेर मगन मन हो गए नरसी लाला प्रसन्न हो गए, भरे थे संत उमंग में, अरे गौओं का स्थान रमे भक्ति के रंग में। कि मेरा इष्ट देव श्री कृष्ण जी वो गाय चराया करते थे, इसलिए आज मुझे गौशाला में रुकवाया है, मेरा समधी कितना मेरा मान रखता है, ये सोच करके अपने मन को समझाया। शाम हुई, रात का समय है, हरनंदी की ननंद सास ताने मार रही थी। सास ननंद के तो ताने सुन लिए, लेकिन उसे यह डर होने लगा कि कहीं ऐसा ना हो सवेरा होते ही तेरे बाबुल को यहां से ये लोग धक्के दे करके बेइज्जती करके भगा दें। इसलिए अपने बाबुल के पास में उस गौशाला के अंदर पहुंचती है और जाकर के कहने लगी है कि बाबुल मुझे तेरे भात की जरूरत नहीं है, तू यहां से चला जा। तो वहां पर नरसी भगत और उनकी बेटी के बीच में किस तरह से सवाल जवाब होते हैं, चलिए। हे बेटी हरनंदी।
जी पिताजी।
अपने बाबुल के पास में आई हो, आखिर क्या बात है?
पिताजी हाँ, मैं उदास हूँ और मैं बहुत परेशान भी हूँ और आपसे कुछ कहना भी चाहती हूँ।
उदास दिखाई दे रही हो। क्या कहना चाहती हो?
मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ पिताजी कि आप अभी इसी वक्त यहाँ से चले जाइए।
यहां से चला जाऊं?
जी पिताजी।
बेटी।
जी।
सवेरा होते ही तेरा भात दे करके हम यहां से लौट जाएंगे। तो अपने बाबुल के पास में यही कहने के लिए आई है?
हाँ, क्योंकि पिताजी आप भात देने के हालात में है नहीं, इसलिए आप यहाँ से चले जाइए, क्योंकि सुबह होगी आप भात भरने के लिए जाएंगे, हाथ में कुछ है नहीं, सिर्फ बेइज्जती ही होगी। इससे अच्छा तो आप इसी समय चले जाएं।
हे बेटी, आज तक किसी बेटी ने अपने बाबुल को अपने द्वार से ऐसे नहीं लौटाया, तू भी अपने पिता का इस तरह से मान खत्म ना कर,
क्योंकि आज से पहले भात भरने के लिए कोई ऐसे आया भी नहीं है पिताजी।
तेरा अगर कोई माँ जाया भाई होता तो मुझे आने की जरूरत ना पड़ती।
अच्छा,
लेकिन यह सोच करके आ गया कि अगर घर परिवार के लोगों में से कोई भी नहीं गया और मैं भी नहीं पहुंचा तो मेरी बेटी हरनंदी पटड़े को देख करके रोएगी कि उसको अगर कोई माँ जाया भाई होता, अगर उसका कोई भात ही होता तो आज उसका पटड़ा ये सूना ना रहता, आज उसके पीहर से कोई नहीं आया। मैं तो ये सोच करके आया था और ये भी सोच रहा था कि मेरी बेटी अपने बाबुल को देख करके खुश हो जाएगी कि उसका बाबुल आज उसको यहां पर भात दिलाने के लिए यहां पर आ पहुंचा है।
आप मत सोचिए पिताजी, आप मुझे बातों में मत उलझाइए। मैं सिर्फ इतना चाहती हूं कि आप अभी इसी वक्त यहां से चले जाएं और आप चले जाइए पिताजी।
अच्छा, अगर ना गया तो?
हाँ, अगर पिताजी आप नहीं गए तो मेरे पास में ये कौड़ा है, इस कौड़े से मैं आपको मारूंगी भी और आपको धक्के देकर यहां से निकाल भी दूंगी।
बाप और बेटी के बीच में बहुत बड़ी मर्यादा हुआ करती है। मेरी लाडली हरनंदी, तू अपने बाबुल के ऊपर हाथ उठाने को तैयार हो गई है। आज आज तू भी लालच की हो गई। ऐसा अनर्थ ना कर, मेरी बात सुन।
कहिए पिताजी।
हर नंदी ले हाथ रोक मेरी बेटी जुलम कमावे ना।
तू सिरसागढ़ ते चाल्या जा मने अपनी शान दिखावे ना। तू सिरसागढ़ ते चाल्या जा मने अपनी शान दिखावे ना।
ओ हर नंदी ले हाथ रोक मेरी बेटी जुलम कमावे ना।
सिरसागढ़ ते चाल्या जा मने अपनी शान दिखावे ना। तू
सिरसागढ़ से चाल्या जा मने अपनी शान दिखावे ना। तेरी जा मर्यादा टूट लाडली, तेरी जा मर्यादा टूट लाडली, मेरे हाथ लगाने से।
कुण से ताज बांध दिए आंखें, लाज गई तेरे आने से। पता कुण से ताज बांध दिए आंखें, लाज गई तेरे आने से।
ये संत महात्मा मेरे संग यारे, मेरी बेटी डरो उल्हाने से।
गौशाला ते बाहर निकल जाना, काम चले समझाने से। गौशाला ते बाहर निकल जा, काम चले समझाने से।
बस रात काट ले गौशाला में, हम रात काट ले गौशाला में, तुझे तड़के बेटी पावे ना।
सिरसागढ़ ते बाहर निकल मने
अपनी शान दिखावे ना। तू सिरसागढ़ से चाल्या जा मने अपनी शान दिखावे ना।
क्या कहने उस्ताद, धन्यवाद।
क्या कहने उस्तादो?
मन के बेरा था इज्जत ने, मन के बेरा था इज्जत ने, तू इस तरिया ते खोवेगी।
न्यू ना सोची बिना ब्योत उसकी बदनामी होवेगी, तन न्यू ना सोची बिना ब्योत उसकी बदनामी होवेगी।
मैं तन्यू आ गया के मेरी लाडली बैठ बाट ने होवेगी।
सासू ननद जिठानी मेरी जीबा से न रोवेंगी, ओ सासू ननद जिठानी मेरे जीबा से न रोवेगी।
हाँ दुनिया करे बुराई बेटी, दुनिया करे बुराई बेटी, प्रीत की रीत घटावे ना।
सिरसा गढ़ ते चाला जा मना अपनी शान दिखावे ना, तू सिरसा गढ़ ते
चला जा मने अपनी शान दिखावे ना।
क्या करे?
दिखे तेरे गुनाह में माफ करूं, तेरे गुनाह में माफ करूं, तू बेटी मैं बाप तेरा।
बनी बनाई बात बिगाड़ी खत्म हुआ तप ताप तेरा, देखे बनी बनाई बात बिगाड़ी खत्म हुआ तप ताप तेरा।
हाँ धीरज धार सबर कर ले वो भला करे हरि आप तेरा।
टोटे में मती माड़ी होगी दिख रहा ढंग साफ तेरा,
अरे टोटे में मती माड़ी होगी
दिख रहा ढंग साफ तेरा।
ये आखिर मैं तेरा पिता लगूं सू, आखिर मैं तेरा पिता लगूं सू, कोडे मार भगावे ना।
देख सिरसा गढ़ ते चला जा मना
अपनी शान दिखावे ना, तू सिरसा गढ़ ते चला जा मना अपनी शान दिखावे ना।
ओ भैया
ओ तेरे ससुर मन सामल ने दिखे, तेरे ससुर मन सामल ने मैं तो चिट्ठी गेर बुलाया से।
भात भरण का प्योत नहीं क्यों भिक्षुक बन के आया से। जब भात भरण का प्योत नहीं क्यों भिक्षुक बन के आया से।
वो मत ना आप बिगाड़े मेरी दिखे तू टोटे की माया से।
बेईमान अड़े ते चाला जातने आके मान घटाया से। बेईमान अड़े ते चाला जातने आके मान घटाया से।
हाँ अपने आप मान घटाना, अपने आप मान घटाना कोई भी नर चावे ना।
सिरसा गढ़ ते चाला जा मने अपनी शान दिखावे ना तू। सिरसा गढ़ ते
चला जा मने अपनी शान दिखावे ना। हाँ धीरज धार सबर कर ले तू, धीरज धार सबर कर ले, क्यों खोटी बात विचार रही।
अगड़ पड़ोसन तायस पीतस मेरा कस कस ताने मार रही। अगड़ पड़ोसन तायस पीतस मेरा कस कस ताने मार रही।
रघुनाथ गुरु का ज्ञान मान क्यों कर मन में अहंकार रही।
सुन के थारा रंग ढंग मेरी सास घनी किलकार रही। आज सुन के थारा रंग ढंग मेरी सास घनी किलकार रही।
ओ मंगल मदद करे परमेश्वर, मंगल मदद करे परमेश्वर, और कोई लाज बचावे ना।
सिरसा गढ़ ते चला जा मने अपनी शान दिखावे ना तू।
सिरसागढ़ से चला जा मने
अपनी शान दिखावे ना।
ओ हर नंदी ले हाथ रोक मेरी बेटी जुलम कमावे ना।
सिरसा गढ़ ते चला जा मने अपनी शान दिखावे ना तू।
सिरसागढ़ ते चला जा मने अपनी शान दिखावे ना।